गाइस इस Grinder को कौन नहीं जानता, ये हर किसी के पास ही होती है और हर तीसरी शॉप पर ये आपको देखने को मिलेगी। और इस Grinder का काम क्या है भाई, लोहा वगैरह भी कट कर सकते हैं इससे और लकड़ी भी काफ़ी लोग जो है इससे कट करके दिखाते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसी Grinder का यूज़ करते हुए ड्रिलिंग भी करके दिखाने वाला हूँ। जी हाँ गाइज, तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो है इसी Grinder की मदद से ड्रिलिंग भी करके दिखाने वाला हूँ। आपको कहीं से DrillMachine लेने की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको पैसे भरने की ज़रूरत है। तो इसी Grinder की मदद से जो है मैं आपको ड्रिलिंग करके दिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आपने इसके बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इसी वीडियो के अंदर मैंने जो है इसका पूरा इन्फॉर्मेशन जो है वो बताया है। तो फटाफट से इस वीडियो को Like कर दें और साथ ही चैनल को subscribe करके बेल नोटिफिकेशन पे ऑल क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट से अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपने इस तरीके से कोई भी एक Grinder ले लेना है और यहाँ पे मेरे हाथ में जो Grinder है गाइस ये बॉश कंपनी का Grinder है। तो यहाँ पे ये ये चार इंची Grinder है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इस ब्लेड को यहाँ से निकाल लेना है। ये खतरनाक ब्लेड है गाइस, इस ब्लेड को जो है हम लकड़ी काटने के लिए यूज़ करते हैं। तो आपने जो है इस ब्लेड को सबसे पहले निकाल लेना है। तो यहाँ पे इस तरीके से जो है इस ब्लेड को हमने निकाल लिया है कुछ इस टाइप से। अब सारा काम जो है हमने इसी Grinder पे करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे हाथ में जो ड्रिल बिट है ये जो है यहाँ पे इसके ऊपर ऐसे नहीं लगेगी, तो इसके लिए अलग से हमें जो है यहाँ पे चक लगाना पड़ेगा। गाइस आपने यहाँ पे सबसे पहले ध्यान रखना है कि आपके पास जो Grinder है वो किस टाइप का है। यहाँ पे मेरे हाथ में जो Grinder आप देख रहे हैं गाइस ये चार इंची का Grinder है। तो आपने देखना है कि आपके हाथ में कौन सा Grinder है, चार इंची का है, पाँच इंची का है या आठ इंची का है। आजकल आपको पता है अलग अलग साइज़ में जो है Grinder अवेलेबल हैं। तो सबसे पहले आपने ये देखना है कि आपके हाथ में जो Grinder है वो किस टाइप का Grinder है। उसके अलावा आपने एक काम और भी करना है गाइज़, यहाँ पे सेफ्टी गार्ड को जो है लगा के साथ रखना है, क्योंकि इसको लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है गाइज़। तो उसके बाद गाइज़ हमें सबसे पहले इस तरीके से एक चक ले लेना है। और यहाँ पे गाइज़ मैं जो चक ले रहा हूँ यहाँ पे इसके अंदर जो बेट लगेगी वन एम एम से लेकर टेन एम एम तक जो है हम इसके अंदर जो है बेट लगा सकते हैं, ड्रिल बिट। तो आप अलग अलग साइज़ का भी ले सकते हैं, इससे बड़ा भी ले सकते हैं। हाँ गाइज़ यहाँ पे आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, चक जो है इससे कम आपने नहीं लेना, क्योंकि ये चक भी मैं छोटा ले रहा हूँ। अगर आपके पास कोई इससे बड़ा चक है तो आपने वो ही ले लेना है। और गाइज़ ये जो चक है आपने इस तरीके से एक चक ले लेना है, इससे बड़ा हो तो भी बेहतर है, अगर इसी साइज़ का हो तो भी सही है। तो गाइज़ इसके अंदर एक और मसला होता है, इसके अंदर जो यहाँ पे थ्रेड आप देख रहे हैं गाइज़, इसके अंदर एक इशू होता है, वो थ्रेड जो है ब्रेक ब्रेक होते हैं, वो थ्रेड जो है इसके अंदर यहाँ पे फिट नहीं आते। मेरे पास और चक नहीं है वरना मैं आपको वो दिखाता। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, इस तरीके से एक ड्रिल चक ले लेना है और आपने किसी भी लेथ मशीन वाले के पास जाना है, क्योंकि आप गाइज़ आपको पता ही है कि Grinder जो है हर तीसरी शॉप पर आपको वैसे भी देखने को मिल सकते हैं। तो आपने जाकर उन्हें ये कहना है कि भाई मेरे पास चार इंची का Grinder है, उस Grinder के ऊपर हमें जो है ये चक लगाना है, तो उसी हिसाब से आपको जो है वो चूड़ी निकाल कर दे देंगे। यहाँ पे ये जो चूड़ी है गाइज़ अभी इसके अंदर जो है फिट आएगी, वरना वरना इसके अंदर जो है फिट बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो अब जो है ये ड्रिल चक जो है इसके अंदर अब अच्छे से फिट आ जाएगा। तो आप यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं गाइज़, ये देखिए।
ये देखिए गाइस अब जो है अच्छे से फिट हो चुका है, क्योंकि गाइस इसके अंदर जो थ्रेड थी वो ब्रेक थे, तो अब जो है मैंने इसे अच्छी तरीके से इसकी फिटिंग की है और इसके अलावा इसके अंदर जो चूड़ी वो मैंने दोबारा निकलवाई है। तो अब जो है हम इससे कोई भी काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने जो है इसे यहाँ पे इसके अंदर इस तरीके से लगा लेना है और यहाँ पे इसे जो है टाइट कर लेना है काफ़ी अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर मैं जो है इसकी चाबी का यूज़ करते हुए इसे टाइट करने की जो है कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए गाइस अच्छे से यहाँ पे ये टाइट हो चुका है। तो अब जो है हम इससे ड्रिलिंग कर सकते हैं और वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से। तो चलिए तो चलिए फटाफट से यहाँ पे अब मैं आपको इसे चला कर चेक कराता हूँ। तो आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, ऐसा जो है ढीला नहीं छोड़ना, बिल्कुल अच्छे तरीके से इसे टाइट कर देना है। तो गाइस जैसा कि आप सभी ने देखा है कि इसका जो बैलेंस है वो बिल्कुल ही गाइस ज़बरदस्त है, बिल्कुल भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं चल रहा, अच्छे से यहाँ पे काम कर रहा है। तो चलिए फटाफट से आपको जो है यहाँ पे मैं ड्रिलिंग करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे इसे जो है खोल लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो है हमें ड्रिल बिट लगाना है। तो आप कोई सा भी ड्रिल बिट लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आप जो देखते हैं मेरे हाथ में, मैं ये ड्रिल बिट जो है इसके अंदर फिट कर रहा हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे जो है मैंने ड्रिल बिट काफ़ी अच्छे से यहाँ पे इसके अंदर लगा ली है। तो चलिए फटाफट से आपको यहाँ पे थोड़ा सा चेक करके दिखाता हूँ। तो गाइज़ यार जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका जो बैलेंस है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो चलिए फटाफट से आपको यहाँ पर मैं ड्रिलिंग करके दिखाता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैं जो है काफ़ी बड़ी लकड़ी लेके आया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका साइज़ जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ी है गाइज़। तो यहाँ पे जो है इस लकड़ी के अंदर मैं आपको ड्रिलिंग करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले गाइज़ इसका जो हैंडल है यहाँ पे हमें जो है इसको लगा, ज़रूरी लगाना है, क्योंकि इसको जो है हम पकड़ के ही ड्रिलिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे जो है टाइट कर लेता हूँ अच्छे से। तो चलिए गाइज़ फटाफट से यहाँ पर मैं आपको ड्रिलिंग करके दिखाता हूँ।
तो गाइस जैसा कि आप सभी ने देखा कि हमने जो है काफ़ी अच्छे से यहाँ पे आप देखते हैं ड्रिलिंग करके मैंने आपको दिखाया है। तो चलिए फटाफट से यहाँ पे मैं एक अलग से एक बेड जो है इससे बड़ा लगा कर चेक करता हूँ। अब गाइस यहाँ पे आप इसके अंदर ड्रिल बेड देखते हैं, काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ का मैंने यहाँ पे लगा लिया है। तो चलिए फटाफट से यहाँ पे मैं आपको इससे जो है ड्रिलिंग करके दिखाता हूँ। ये देखिए गाइस, तो गाइस जैसा कि आप सभी ने देखा कि मैंने आपको जो यहाँ पे Grinder से जो है ड्रिलिंग करके दिखाई है काफ़ी अच्छे तरीके से। तो चलिए लकड़ी के अंदर तो आपको काफ़ी अच्छे से यहाँ पे होल करके दिखाया है। अब चलिए फटाफट से यहाँ पे किसी ईंट के अंदर जो है होल करके देखते हैं गाइस। तो गाइस जैसा कि आप सभी ने देखा कि हमारा Grinder जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा था। गाइस ये थोड़ा सा गर्म हो चुका है क्योंकि गाइस आप सभी को पता है कि ईंट के अंदर जो है होल करना काफ़ी मुश्किल काम है और साथ ही साथ लकड़ी के अंदर भी हमने होल किया है और वो भी काफ़ी मुश्किल काम था। तो यहाँ पे थोड़ा सा जो है हीट हो गया है, तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। बाकी जो है आप इससे काम कर सकते हैं काफ़ी ईजी तरीके से। तो आप सभी ने देखा है कि इसके अंदर जो है मैंने ड्रिल चक लगाकर काफ़ी अच्छे तरीके से जो है मैंने आपको यहाँ पे ड्रिलिंग करके दिखाई है और साथ ही साथ मैंने आपको गाइस ईंट के अंदर भी ड्रिल करके दिखाया है। तो कुछ इसी तरीके से आप भी अपने ही Grinder में जो है थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन करके आप साथ ही साथ जो है ड्रिलिंग का भी काम कर ही सकते हैं। गाइस आपको अलग से पैसे भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, DrillMachine लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप आराम से जो है काम कर सकते हैं। छोटे मोटे काम तो आप वैसे भी कर लेंगे काफ़ी आसानी से। तो गाइस ये आइडिया आप सभी को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और हाँ, अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो तो साथ ही साथ इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर Share कर दीजिएगा ताकि ये वीडियो उनके किसी काम आ सके। तो बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है, मिलते हैं किसी और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।